हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Ms Bajwa. मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ tata Tiago का XT Model. तो भाई सबसे ज़्यादा बिकने वाला ये मॉडल है, आप देख सकते हो। सबसे ज़्यादा फिगर्स देखें अगर सेल्स की तो सबसे ज़्यादा XT Model ही बिकता है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपको मिल जाता है। तो शुरुआत करते हैं इसके डायमेंशन से। तो आपको लेंथ मिलती है सैंतीस सौ पैंसठ एम एम, विड्थ मिलती है आपको सोलह सौ सतहत्तर एम एम और हाइट की बात करें तो हाइट आपको मिलती है पंद्रह सौ पैंतीस एम एम। तो भाई गाड़ी बहुत ही बढ़िया आपको मिल जाती है सेगमेंट के हिसाब से। तो शुरुआत करते हैं इसकी लाइट से। तो लाइट्स आप देख सकते हो, इसके अंदर आपको हेलोजन लाइट सेटअप मिलता है और इसके अंदर आपको इंडिकेटर मिलता है हेलोजन के अंदर ही। तो नीचे आप देख सकते हो आपको इसके अंदर कोई भी फॉग लैम्प नहीं मिलता, तो बाद में आप उसको लगवा सकते हो। तो फ्रंट आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया आपको फ्रंट मिल जाता है। क्रोम की यहाँ पे आप देख सकते हो लाइन आपको बहुत ही बढ़िया यहाँ पे मिल जाएगी। सेंटर में आपको टाटा का लोगो मिल जाता है। तो अभी चलते हैं इसके साइड पोर्शन पे। तो साइड पे आप सबसे पहले आप देख सकते हो इसका आपको इंडिकेटर जो है वो आपको मिल जाता है इसके ओ आर वी एम के ऊपर। तो आप देख सकते हो ग्लोसी फिनिशिंग के अंदर आपको मिल जाता है इसका ओ आर वी एम। तो अभी देखते हैं इसके टायर को। तो टायर सेक्शन की बात करें तो इसके अंदर आपको one seventy five oblique sixty five R fourteen का टायर मिल जाता है। तो आप देख सकते हो इसका आपको बी पिलर और ए पिलर मिलता है बॉडी कलर्ड में, और इसके डोर हैंडल्स भी आपको बॉडी कलर्ड मिलते हैं, जो कि लुक वाइज बहुत ही बढ़िया लगेगा देखने में आपको। तो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसके अंदर आपको 170 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। व्हील बेस की बात करें तो इसके अंदर आपको 2400 एम एम का व्हील बेस मिलता है। तो अभी बात करते हैं इसके पेट्रोल टैंक की। तो पेट्रोल टैंक आपको 35 लीटर का इसके अंदर मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया आपको लुक इसकी बैक साइड से मिलती है। तो अभी देखते हैं इसके बैक साइड को। तो सबसे ऊपर आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है। तो इसके अंदर आपको कोई भी डिफोगर नहीं मिलेगा। तो आप देख सकते हो इसके साइड्स पे आपको छोटे-छोटे एलिमेंट्स मिल जाते हैं यहाँ पे ब्लैक कलर के अंदर। तो ये देखने में भी बढ़िया लग रहे हैं। तो अभी देखते हैं इसकी लाइट्स को। तो लाइट्स आपको मिलती हैं इसकी हेलोजन के अंदर, इंडिकेटर और बैकलाइट भी आपको हेलोजन मिलती है। तो आप देख सकते हो बैक इसका साइड। तो पीछे आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता, आपको की के साथ इसके अंदर एंट्री करनी होती है। तो पीछे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और नीचे आपको ब्लैक कलर में इसका बम्पर मिल जाता है, पीछे से ब्लैक और वाइट में। तो आप देख सकते हो ये इसका बैक साइड, और बहुत ही बढ़िया आपको बैक साइड इसका लगेगा देखने में। तो अभी देखते हैं इसके साइड्स पे। तो आप देख सकते हो अभी हमने इसका 360 व्यू कंप्लीट कर दिया है। तो अभी देखते हैं इसका इंटीरियर। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं इसकी की।
तो इसके साथ में आपको दो की मिलती हैं, एक रिमोट की और दूसरी आपको सिंपल की मिल जाती है। तो की के अंदर आप फंक्शन देख सकते हो, तीन आपको मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प के ऑप्शन। तो अभी देखते हैं इसके डोर को। तो डोर में आप देख सकते हो हैंडल आपको मिलता है इसका ग्रे कलर के अंदर और नीचे आपको पावर विंडो के मिल जाएंगे यहाँ पे स्विचेस, तो आप देख सकते हो। और पीछे आपको यहाँ पे कोई भी सॉफ्ट टच नहीं मिलता, प्लास्टिक में ही मिलता है आपको। तो ओ आर वी एम्स के कंट्रोल आपको यहाँ पे मिलते हैं ऊपर। तो आप देख सकते हो इसके अंदर आपको बढ़िया आपको ओ आर वी एम्स के कंट्रोल वगैरह सभी आपको मिल जाएगा। और नीचे आपको स्पीकर ग्रिल मिलती है और पीछे आपको बोतल होल्डर मिल जाएगा। तो स्पेस वाइज आपको बढ़िया स्पेस इसके अंदर निकाल के दी हुई है डोर में। तो अभी देखते हैं इसकी सीट्स को। तो सीट पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कोई भी हाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलती। तो आप देख सकते हो ये इसकी सीट। सीट के अंदर आपको जो हेडरेस्ट हैं वो मिलते हैं एडजस्टेबल। तो सीट की कुशनिंग आपको बढ़िया मिल जाती है और काफ़ी चौड़ी चौड़ी आपको सीट्स मिल जाएंगी इसके अंदर। कुशनिंग आपको बढ़िया मिल जाती है और अंडर थाई सपोर्ट आपको बढ़िया मिल जाएगी। इसके आप देख सकते हो स्कूप्स वगैरह अच्छे बनाए हुए हैं। तो आपको ट्राइब एरो पैटर्न का बीच में डिज़ाइन मिल जाता है, तो आपको बढ़िया सीट मिल जाएगी। तो अभी देखते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील को। तो स्टीयरिंग व्हील आपको बढ़िया मिल जाता है, नीचे आपको फ्लैट बॉटम मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो इसके ऊपर आपको म्यूज़िक के कंट्रोल मिल जाते हैं और वॉइस कंट्रोल मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं बीच में आपको मिल जाता है टाटा का लोगो। तो स्टीयरिंग व्हील आपको काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के अंदर आपको दिखेगा। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है इसका। बीच में आपको एलईडी स्क्रीन मिलती है और साइड्स पे आपको मिल जाता है फ्यूल लेवल और ऊपर आप देख सकते हो आपको मिल जाता है टेम्परेचर गेज और इसका स्पीडोमीटर आपको डिजिटल फॉर्म के अंदर मिलेगा। तो आप देख सकते हो ये इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो आपको अच्छी क्वालिटी में इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। तो आप स्टॉक्स देख सकते हो, यहाँ पे आपको लाइट का कंट्रोल मिल जाता है और एक साइड आपको यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल मिल जाएंगे। तो स्टीयरिंग की एडजस्टमेंट की बात करें तो इसके अंदर आपको एडजस्टमेंट मिल जाएगी। तो ये आपको टिल्ट का ऑप्शन इसके अंदर मिल जाता है, टेलीस्कोपिक आपको इसके अंदर नहीं मिलता। तो अभी देखते हैं इसके म्यूज़िक कंट्रोल को। तो सबसे ऊपर आपको मिल जाती है एसी वेंट्स, उसके बाद बीच में आपको हज़ार्ड का बटन और यहाँ पे आपको मिल जाती है 3.5 इंच की स्क्रीन और साथ में आपको म्यूज़िक सिस्टम मिल जाता है टू डिन का। तो नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको मिल जाता है मैनुअल एसी। तो आप देख सकते हो ये इसके मिल जाएंगे आपको कंट्रोल वगैरह। तो नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको मिल जाता है ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट और साथ में यूएसबी पोर्ट। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ स्पेस मिल जाती है स्टोरेज के लिए और साथ में आपको मिल जाता है फाइव स्पीड यहाँ पे गियर बॉक्स और यहाँ पे आपको मिल जाते हैं कप होल्डर और पीछे आपको कुछ स्टोरेज वगैरह मिल जाती है और हैंड ब्रेक मिल जाती है। तो इससे ग्लव बॉक्स की बात करें तो ग्लव बॉक्स आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा आपको इसके अंदर ग्लव बॉक्स मिल जाता है और वो भी आपको स्टोरेज के साथ में अच्छी खासी। तो आप देख सकते हो ये इसका पूरा डैशबोर्ड और लुक आप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया आपको इसकी लुक मिल जाती है। तो अभी देखते हैं इसके सनवाइज़र को, तो यहाँ पे आपको टिकट होल्डर मिल जाता है। तो आप देख सकते हो, तो बीच में कोई भी आपको यहाँ पे लाइट नहीं मिलती। और दूसरे सनवाइज़र की बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलता। दो एयरबैग आपको स्टैंडर्ड इसके अंदर मिल जाते हैं। I R V M की बात करें तो ये आपको मैनुअल डे एंड नाइट के लिए इसके अंदर फंक्शन मिल जाएगा। तो बेसिक नीड्स की बात करें तो इसके अंदर आपको सभी चीज़ें बढ़िया क्वालिटी के अंदर मिल जाएंगी। और सबसे बड़ी बात कि आपको इसके अंदर 4 star Rating, इसकी एन कैप रेटिंग मिल जाती है। तो आप देख सकते हो आपको बढ़िया इसकी डैशबोर्ड की लुक मिल जाएगी। तो प्लास्टिक की क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाती है। तो अभी देखते हैं इसके बैक डोर को। तो बैक डोर पे वैसे ही आपको कलर टोन मिल जाती है और यहाँ पे आपको ट्यूटर भी मिल जाता है। नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको पावर विंडो का कंट्रोल और नीचे आपको स्पीकर ग्रिल मिल जाती है और पीछे आपको बॉटल होल्डर मिल जाता है। तो आप देख सकते हो ये इसका बैक डोर। तो अभी देखते हैं बैक सीटिंग को। तो बैक सीट्स भी आपको बढ़िया मिल जाती हैं। यहाँ पे भी आपको स्पेस में कोई परेशानी नहीं आएगी। तो आपको फिक्स्ड इसके हेडरेस्ट मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हो ये इसकी बैक सीट्स। तो स्पेस देखी जाए तो स्पेस के हिसाब से देखो तो मेरी हाइट पाँच फुट दस इंच है और अगली सीट मेरे हिसाब से सेट होने के बाद आपको इतना यहाँ पे मिल जाता है लेग रूम, नी रूम, आप देख सकते हो। तो स्पेस वाइज भी आपको कोई भी शिकायत नहीं आएगी। तो पीछे आपको कोई भी एसी वेंट्स नहीं मिलते। ऊपर आपको बीच में मिल जाता है इसका लैंप, तो ये आपको मिल जाता है एलईडी में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं साइड्स पे। तो पीछे सीटिंग भी आपको बढ़िया मिल जाती है, तीन बंदे भी इसमें आराम से बैठ सकते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको छोटा सा हम्प मिल जाता है। तो ये आपको दो ढाई इंच का यहाँ पे हम्प मिल जाता है। तो पीछे से आप बैठ के देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया आपको इसका डैशबोर्ड मिल जाता है। तो डैशबोर्ड आपको क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा मिलता है। तो अभी करते हैं बात इसके बूट की। तो बूट की स्पेस की बात करें तो ये आपको मिल जाती है 242 लीटर की। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको हुक वगैरह मिल जाती है। तो इसके अंदर आपको कोई भी लैंप इसके अंदर नहीं मिलता और इसके अंदर आपको पार्सल ट्रे भी नहीं मिलती, जो कि आपको बाद में इस पर लगवानी पड़ेगी। तो बाकी देख सकते हैं आप। तो ऊपर देखें तो ऊपर आपको यहाँ पे पूरा कवर्ड एरिया मिल जाता है। तो ग्रैब हैंडल भी आपको ऊपर मिल जाता है। तो ये था इसका बूट। अभी इसको करते हैं बंद और दिखाते हैं आपको इसका इंजन। तो इसके इंजन की बात करें तो इसके अंदर आपको मिल जाता है 1.2 लीटर का रेवट्रॉन इंजन। तो 1199 सीसी का ये इंजन है। तो इसके अंदर आपको मैक्सिमम पावर मिल जाती है 84.82 bhp। तो इसकी टॉर्क की बात करें तो इसके अंदर आपको डबल वन थ्री एन एम की मिल जाती है टॉर्क। तो ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे आपको मिल जाता है पूरा इंसुलेशन। तो इसकी माइलेज की बात करें तो इसके अंदर आपको बीस की एवरेज मिल जाती है। बाकी आपके चलाने के ऊपर डिपेंड है, आप इससे ज़्यादा भी इससे निकाल सकते हो। तो आपने अभी देख लिया पूरी गाड़ी। तो अभी बात करते हैं इसके प्राइस की। तो अभी हम हैं टाटा शोरूम डेराबस्सी में। तो यहाँ पे इसका एक्स शोरूम पड़ता है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ रुपये। तो इसके ऑन रोड प्राइस की बात करें तो यहाँ पे आपको इसका ऑन रोड प्राइस पड़ता है छः लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ रुपये। बाकी आपकी सिटी के हिसाब से ऑन रोड प्राइस में फ़र्क आ सकता है। अगर आपको अपनी सिटी का ऑन रोड प्राइस पता करना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और इसको शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ में। सो गाड़ी के बारे में आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए नंबर पे आप कॉल करके पूछ सकते हो। सो वीडियो को एंड अभी यहीं पे करते हैं, मिलते हैं आपको अभी नेक्स्ट वीडियो में।